कांग्रेस ने बीजेपी के घोषणा पत्र को जुमला बताया है। कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि बीजेपी ने दो हज़ार सत्रह में जो वादे किए थे वह भी पूरे नहीं हो पाए। भाजपा को नए वादे करने का कोई अधिकार नहीं है। यह बात शिमला में आज अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सचिव युवा कांग्रेस प्रभारी कृष्णा अल्लावरू ने कही।
कृष्णा अल्लावरू ने कहा कि भाजपा को चुनौती है कि पाँच साल जब डबल इंजन की सरकार रही तो वोट घोषणा पत्र पर नहीं बल्कि रिपोर्ट कार्ड पर मांगे। बीजेपी नेताओं ने दो हज़ार सत्रह में लाखों नौकरियां देने की बात कही, लेकिन रिपोर्ट कार्ड आने पर साफ हो गया है कि सरकार नौकरियां देने में फेल है। आज विभिन्न विभागों में तिरसठ हजार पद खाली हैं। यह सरकार भर्ती में फेल, पेपर लीक में पास, प्रदेश में नशे का कारोबार बढ़ाने, नशे रोकने में सरकार फेल है। रिपोर्ट कार्ड में फेल होने पर बीजेपी को नई घोषणा करने का कोई अधिकार नहीं है। बीजेपी के नेता चुनावों में घोषणाओं को पूरा न होने पर चुनावी जुमले बताती है। बीजेपी के घोषणा पत्र का साइज भी उनके विश्वास की तरह छोटा हो गया है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पहली कैबिनेट में एक लाख युवाओं को नौकरी देगी। अठारह साल से ज्यादा उम्र की महिलाओं को पंद्रह सौ रुपए प्रति माह दिए जाएंगे। युवाओं को कांग्रेस नए अवसर प्रदान करेगी। बीजेपी पहले बताए कि उन्होंने प्रदेश में युवाओं के लिए क्या किया, उसके बाद वोट मांगने जनता में जाएं।
हम हिमाचल के भविष्य के बारे में बात करना चाहते हैं, हिमाचल के युवाओं के बारे में बात करना चाहते हैं। हिमाचल के युवाओं की तरफ से, हिमाचल की जनता की तरफ से हम भाजपा को चुनौती देना चाहते हैं। चुनौती इस बात की कि जब आपने पांच साल डबल इंजन का सरकार चलाया है और दोबारा आप चुनाव में जा रहे हो तो आपको वोट घोषणा पत्र पे नहीं, रिपोर्ट कार्ड पे मांगना चाहिए। हिमाचल के युवा, हिमाचल की जनता बीजेपी के नेताओं को समझाना चाहती है कि आपने पांच साल में जो कहा था और जो किया है वो बताओ और हमसे वोट मांगो।
हिमाचल का युवा बीजेपी के नेताओं को याद दिलाना चाहता है कि उन्होंने दो हज़ार सत्रह में नौकरी देने की बड़ी बड़ी बातें की थी। इतने लाख नौकरियां, घर घर नौकरियां। रिपोर्ट कार्ड कहता है कि नौकरी देने में डबल इंजन सरकार फेल है। चौदह लाख युवाओं को बेरोजगार बनाने में पास है। तो जब यह सरकार जनता के बीच, युवाओं के बीच वोट मांगने जाती है तो आंख में आंख डालकर बताए कि पांच साल में तिरसठ हजार सरकारी पद खाली रखने में पास है यह सरकार।
k channel के लिए शिमला से पुष्पेंद्र कुमार की रिपोर्ट।